करें तुझे जीन हे तुझे जीन आपके लिए मुंग मसाला की रेसिपी लाई हूँ मुंग काने में बहुत ही अच्छा टेस्टी होता है और यह यह श्बैशली डायेट फूड भी है उन लोग के लिए जो वेजेटेरियन्स है क्योंकि इसमें एक एक के पोर्शन के जितना प्रोटीन्स है बहुत हाई इन डाइटरी फाइबर है चलिए देखते हैं मूंग मसाला के लिए हमें क्या-क्या चाहिए मूंग जिसको मैंने ओवरनाइट सोग करके रखा है तो इसे मैं बॉइल करूंगे अभी टमाटो प्यूरी मैंने लिया है कटा हुआ रफली चॉप अनियन है आमचूर पाउडर हींग ये जिंजर वालिक पेस्ट है ये मैंने फ्रेश कोरियांदर लिया है और ये कड़ी पत् कि अब बॉइल कर दूगी मैं कि बहुत ही टेस्टी लगेगा थोड़ा पानी और मिला देते हैं इसे हम तीन से चार विसल लगाएंगे से थोड़ा सा नमक भी डाल देती हूं मैं इसमें इसमें अभी गैस को लग दूँगी और तीन से चार विसल दे देते हुआ है जल्दी से पख जाएगा चली देख लेते हैं हमारे पूं अच्छे से बॉइल हुए कि नहीं है एक दम प्रॉपली जैसे हमें चाहिए वैसे बॉइल हुए है अभी हम इसका मसाला बनाते है चली है मैंने एक कडाई रब दी ग्यास पर जीड़ा यह नहीं कुछ बढ़ा यह यह कि अच्छा हैगा जेश प्रॉपली ज़ोगी जीड़ा बढ़ा इसे साथी थोड़ा सा हीम भी डाल देते हुआ है कि खुश्बू बहत ही अच्छा हैगा रडी पत्ता ना चाहिए प्यास प्यास काटके रखा के रखा है तो भी मै मिक्स कर देंगे अध्रक लसं का पेस्ट है यह भी डाल देते हैं एक चमश्च अध्रक लसं का पेस्ट पेस्ट प्यास का जो है कलर थोड़ा सा ब्राउनिश हो रहा है जादा ब्राउन नहीं करेंगे हम मैं इसमें एक चमश्च मिर्जी डालूंगे अगर आपको तीखा खाना काफी पसंद है इसमें थोड़ा सा तीखा वार मिला दीजिया सबी यह पक रहा है इसमें मैं टमाटो प्यूरी डाल रही हूं तीन टमाटो से प्यूरी मनाईए मनेए मिक्स करेंगे है अबिआ दन्या डाल रही हूं दो चमश धन्या डाले मैंने इसमें तो आदा चमश वल्दी अ मूंग भी नमक डाल रहे हैं, इसलिए इस मसाले में हम अकॉर्डिंग थोड़ा नमक में लाएंगे इसे मेक्स कर देंगे, इसे बहुत खटा-फट रेसिपी बन जाती है मूंग अगर बॉइल हो जाए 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 नहीं लगेगा इस बनाएंगे जाए देकर पांश मिन्ट तक पकाएंगे ताक जो भी असमाले है वो अच्छे पख जाए और थोड़ा सा ओयल आने लगे उपर इस मसाले देखिए आप देख सोखेंगे इसे बबल आ रहे हैं जिस पांस मिनिट और इसका मसाला देखिए कितना टेस्टी लग रहा है इसका ओईल भी आ गया उपर अभी जो यह मूंग है यही मैं इसमें डाल देती हूँ उसमें अच्छे से मीक्स करोंगी में थोड़ा सा ह रा दन्यीय डाल देतें इसमें तो जूब आ से पानी Лएले जो ग्रेवी है इसकी अच्छे से मिक्स हो बाए एक डम एक इतना चमच में डाल रही हो उसमें पानी और पान से शात मिनट ताक इसी थोड़ा सा हम बताएंगे ताकि जो मसाले हैं मुह आछे से पक जाए पान से सात मिन ताक इसे रखते हैं हम ढके चले चेक कर लेते हैं यह बहुत अच्छी तरह पगया है अभी मैं इसे बोल में निकाल देती हूँ इसे गारिश करते हैं चली यास कर देते हैं बन इसके ऊपर में थोड़ा सा अम्चूर पाउडर राल रही हूँ इससे इसका जो टेस्ट होएगा और भी अच्छा हो जाएगा इसे मेरे पास रिं तो लीजे हमारा मसाला मूंग एकदम रेड़ी है खाने के लिए खिलाने के लिए आप आपको यह रेसिपी बहुत ही अच्छी लगी होगी और आप इसे जरूर ट्राइ करेंगे अपने पीडबाक्स एजी किचिन पर जरूर देंगे इसे शेयर और लाइक करना नाम भूले अ थैंक यू अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगे तो इजी किचिन को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भी